तीन दिन रात भर पानी में भिगोकर खा लो। अगले नब्बे साल तक हड्डियों की कमजोरी, अनिद्रा, थकान, कमजोर आंखें, कैल्शियम की कमी, कमर, हाथ, पैर, घुटनों, जोड़ों का दर्द और शुगर जैसी बीमारी आपको कभी नहीं होगी। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसे चमत्कारी नुस्खे को बनाकर दिखाएंगे जो आपके शरीर को निरोगी बनाने का काम करेगा और आपको सभी तरह के दर्दों से छुटकारा दिलाने के साथ-साथ आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने, हार्ट ब्लॉकेज को खोलने, अनिद्रा और कैल्शियम की कमी में भी एक रामबाण नुस्खा है और आपके शरीर के हर तरह के दर्द का इलाज कर देता है। और दोस्तों इस नुस्खे को लेने से आपको नब्बे सालों तक कभी भी हड्डियों की कमजोरी का सामना नहीं करना पड़ेगा और आप बहुत तरह के रोगों से बचे रहेंगे। दोस्तों डायबिटीज के मरीजों के लिए तो ये एक वरदान है। दोस्तों ये उनके शुगर के लेवल को कम करने के साथ-साथ उनके शरीर के अंदर नई ताकत का संचार भी करता है और उनके शरीर की कमजोरी को दूर करता है। इसके साथ में उनको इस शुगर के बढ़ने की समस्या से हमेशा बचा कर रखता है, जिससे इसके कॉम्प्लिकेशन भी उनको कम होते हैं। जो डायबिटीज की बीमारी के कॉम्प्लिकेशन होते हैं, इस नुस्खे को लेने से उनके वो कॉम्प्लिकेशन कम होंगे और वो बहुत तरह के रोगों से बचे रहेंगे। दोस्तों यदि आपको बैड cholesterol की समस्या है तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान साबित होगा, क्योंकि ये आपके शरीर में बैड cholesterol को कंट्रोल करके आपको हार्ट ब्लॉकेज से बचाएगा, जिससे कि आपको कभी हार्ट अटैक नहीं आएगा। दोस्तों यदि आपको आर्थराइटिस के दर्द की समस्या है और उम्र बढ़ने के साथ-साथ जोड़ों में सूजन होने लग गई है, जिसके कारण आपको दर्द रहता है, तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक रामबाण औषधि है, क्योंकि इसमें एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं। ये गुणकारी तत्व जोड़ों की सूजन को कम करके आपको अर्थराइटिस के दर्द से बचाते हैं। दोस्तों दिल के रोगियों के लिए भी ये एक चमत्कारी नुस्खा है, क्योंकि ये उनके dil ko majbut बनाने का काम करता है और उनको बहुत तरह की बीमारियों से बचाता है। दोस्तों यदि आप अपना मोटापा कम करना चाहते हैं तब भी ये नुस्खा एक चमत्कारी औषधि है और आपके पेट की चर्बी को कम करके आपको बिल्कुल स्लिम और फिट बनाता है। दोस्तों यदि आपका ब्लड प्रेशर हाई रहता है और आप इसके लिए दवाइयां खा खा कर थक गए हैं, तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक चमत्कारी औषधि की तरह काम करता है और आपको इन सभी बीमारियों से बचाता है। दोस्तों यदि आपको पूरा दिन थकान बनी रहती है तब भी ये नुस्खा आपके शरीर के अंदर घोड़े जैसी ताकत भर देता है, जिससे आपको कभी आलस की समस्या नहीं आती। यदि आपको रात को प्रॉपर नींद नहीं आती और आपको अनिद्रा की बीमारी है, तब भी ये नुस्खा आपकी इस बीमारी को दूर करके आपको बहुत तरह के रोगों से बचाता है। दोस्तों यदि आपकी आंखें कमजोर हैं और आपकी आंखों पर चश्मा लगा हुआ है, तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक वरदान की तरह काम करता है और आपकी आंखों की रोशनी को बढ़ाने के साथ-साथ आपको बहुत तरह की बीमारियों से भी बचाता है। और दोस्तों इस नुस्खे की जो मुख्य सामग्री है वो है दोस्तों मेथी दाना। दोस्तों चक्कर आ गया ना कि मेथी दाना ये तो हमारे घर पर मौजूद है और इसके इतने सारे फायदे हैं कि ये हमें सभी तरह के रोगों से बचा सकता है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यदि आप मेथी दाना का प्रयोग हर रोज करते हैं और इस तरीके से करते हैं तब आपके शरीर की रोगों से लड़ने की ताकत भी बहुत अधिक बढ़ जाती है और आप हर तरह की बीमारी और हर तरह के रोग से बचे रहते हैं। आपको कभी इन बीमारियों की समस्या नहीं आती। तो दोस्तों आप भी मेथी दाना का प्रयोग जरूर करें। तो चले जानते हैं कि आपने इसका प्रयोग करना कैसे है। दोस्तों आपने क्या करना है, एक चम्मच मेथी दाना लेना है और रात को एक गिलास पानी में उसको भिगो कर रख देना है और सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी पी लेना है और उस मेथी दाना को भी चबा चबा कर खा लेना है। और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तो आपके शरीर में चाहे जो भी रोग हो वो भी बिल्कुल सही हो जाएगा और ये नुस्खा आपको हर तरह की बीमारी से बचा देगा। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी आज ही इस नुस्खे को बनाकर प्रयोग करें और अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बना दें। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।